नमस्कार, GENEXT में आप सभी का स्वागत है। मैं हूँ निखिल सिंह और GENEXT में आज का हमारा विषय है Make in India और उसमें युवाओं की भूमिका। दरअसल सितंबर 2015 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने Make in India कार्यक्रम की इस अभियान का शुभारंभ किया था और सोच ये थी कि भारत को एक वैश्विक स्तर पर मैन्युफैक्चरिंग हब में तब्दील किया जाए। प्रधानमंत्री का साफ तौर पर कहना था कि भारत एकमात्र ऐसा देश है जहाँ पे डेमोक्रेसी, डेमोग्राफी और डिमांड यानी लोकतंत्र, जन, जनता की शक्ति और उसके साथ साथ मांग, ये तीनों का एक अद्भुत सम्मिश्रण है भारत में और इसका लाभ उठाया जाना चाहिए। सवा सौ करोड़ भारतीय हैं, यानी कि एक जो ह्यूमन रिसोर्स है उसमें भारत मजबूत है और ऐसे में कोई भी कंपनी हो, चाहे वो विदेशी कंपनी हो, वो यहाँ आए, जमीन हमारी होगी, टेक्नोलॉजी उनकी होगी, लेकिन लोग हमारे होंगे उसमें काम करने वाले, यानी कि रोजगार का सृजन होगा। इससे एक कदम और आगे बढ़कर स्किल इंडिया की बात कही गई, stand up India, startup India की बात कही गई, यानी हमारे युवाओं के इससे जोड़ने की बात कही गई और यह कहा गया कि ये युवा अब रोजगार सिर्फ मांगने वाले नहीं, रोजगार देने वाले बनेंगे। और इस सोच के साथ जहाँ हमारे युवा अपनी सकारात्मक सार्थक ऊर्जा के साथ इस कार्यक्रम में जुड़ेंगे तो निश्चित तौर पर यह कार्यक्रम नई ऊंचाइयों को छुएगा। एक सीधे शब्दों में कहा जाए कि युवाओं के लिए कि मैं उमंगों की पहचान हूँ, मैं खुशहाली का पैगाम हूँ, मैं जोश से भरा हूँ, मैं दृढ़ संकल्प हूँ, मैं एक युवा हूँ और युवा देश की पहचान हूँ। तो ऐसे सार्थक सकारात्मक विचारों के साथ इन युवाओं के साथ Make in India कार्यक्रम में क्या इनकी भूमिका हो सकती है, क्या इनका मानना है, किस तरह से इस कार्यक्रम को ये आगे बढ़ाना चाहते हैं, कैसे इसमें ये योगदान देना चाहते हैं, इन सारे विषयों पर बातचीत करेंगे। हमारे साथ खास मेहमान हैं पृथा दत्त, जो डायरेक्टर हैं एम्पावर प्रगति की निदेशक हैं, और उसके साथ साथ गौरव बहल हैं जो को फाउंडर हैं ड्रीम मेकर एम्परसेंड में। आप सभी का स्वागत है और हमारे साथ ढेर सारे युवा हैं यहाँ पर जो अपने विचारों को रखेंगे और देखेंगे कि Make in India को कैसे वो सफल बना सकते हैं। सबसे पहले आपके साथ शुरुआत करते हैं कि किस तरह से युवाओं की इसमें खास भूमिका हो सकती है Make in India को सफल बनाने में।
तो आपने बहुत बढ़िया तरीके से इसको शुरुआत किया है कि हमारे देश में डेमोग्राफी है और डेमोक्रेसी है। तो ये डेमोग्राफी कहाँ से आती है? ये डेमोग्राफी हमारे युवा से आती है। और इस ये युवा अगर हमारे देश में देश में निर्माण करना है, चाहे मैन्युफैक्चरिंग का है, चाहे सर्विस का है, तो अगर ये युवा ही प्रशिक्षण लेके और देश के ही निर्माण में फैक्ट्रीज में हो, चाहे प्रोडक्ट में हो, सर्विसेज में हो, उसमें योगदान करें ज़्यादा से ज़्यादा, तो हमें बाहर से किसी चीज़ की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। चाहे वो कंप्यूटर हो, चाहे वो मोबाइल फ़ोन हो, चाहे होटल बनाना हो, चाहे कोई नई स्तर पे कोई एप्लीकेशन ही क्यों ना हो। अगर आप युवा जो हमारी पीढ़ी है, अगर इसमें प्रशिक्षण लेके, इसमें उत्साह से, इसमें उस तरह का जोश दिखा के आगे बढ़े तो हमारे देश में भी वो भी सब बन सकती हैं जो आज की तारीख में बहुत जगह पे हम इसको बाहर से लेके आते हैं। तो ये स्किल के साथ जुड़ा हुआ है।
राघव जी, किस तरह से आप देखते हैं कि हमारे युवा इसमें किस तरह से अपना योगदान दे सकते हैं, किस तरह से Make in India उनके लिए एक अवसर है?
Make in India युवा के बगैर तो है ही नहीं। Because इसको बनाने के लिए Make in India को सक्सेसफुल बनाने के लिए और ये कोई एक दो साल का प्रोग्राम तो प्राइम मिनिस्टर जी का है नहीं।
जी।
इस ये एक लंबा लंबी सोच है उनकी और इसमें युवा ही सपोर्ट करेंगे युवा आगे आएँगे तो ये सक्सेसफुल होगा। और अगर इसको कंप्लीटली देखें तो सब कुछ make India make in India को सपोर्ट करने के लिए ही सारे अदर प्रोग्राम्स भी प्राइम मिनिस्टर ऑफिस से निकल रहे हैं। जैसे स्टार्टअप इंडिया की बात कर लें स्मार्ट सिटीज़ की बात कर लें स्किल इंडिया की बात कर लें, सब कुछ Make in India को ही सपोर्ट कर रहे हैं। तो ये एक बहुत बड़ा प्रोग्राम है, कोई छोटा प्रोग्राम नहीं है। और इसमें युवा की भूमिका बहुत इंपॉर्टेंट है।
जी।
और स्किल इंडिया का जो प्रोग्राम है वो इसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल एक्चुअली प्ले करेगा जो हमें लगता है।
बिल्कुल ठीक कहा आपने स्किल इंडिया का जो प्रोग्राम है वो इम्पोर्टेंट रोल अदा करेगा। हमारे युवा, हमारे साथ ढेर सारे युवा हैं, इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि ये आखिर किस तरह से अपने आप को इससे जोड़ने की बात करते हैं, किस तरह से इसको देखते हैं। आप बताएँगे कि कैसे आपको लगता है कि Make in India को हमारे युवा सफल बनाएँगे, आप लोगों को क्या लगता है कि किस तरह से आप इसको आगे बढ़ाएँगे?
अगर हमारे देश में युवा आगे बढ़ते हैं, यंग जनरेशन आगे बढ़ती है, अच्छे से काम करती है, तो Make in India ज़रूर सफल होगा।
यानी युवा इसमें अगर आगे बढ़ते हैं तो Make in India सफल होगा। इसी तरह से हमारे साथ कुछ और युवा हैं, इनसे जानने की कोशिश करते हैं। आपको लगता है कि जो startup India, stand up India, यानी कि अपना रोजगार खुद खोलें और अपने साथ साथ औरों को भी रोजगार दें, ये जो प्रधानमंत्री का सपना है, जो सरकार का सपना है, उसको कैसे आप लोग सार्थक और सफल बना सकते हैं?
देखिए स्किल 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 इंडिया जो प्राइम मिनिस्टर सर ने जो अभी लॉन्च किया है प्रोग्राम इसके लिए सबसे पहले ज़रूरी है कि बंदा लिटरेट होना चाहिए। जो बंदा लिटरेट होना चाहिए। यहाँ का पॉपुलेशन जो है ये अनएम्प्लॉयबल ग्रेजुएट है। मीन्स ये क्वालिफाई तो हो चुके पर एजुकेट नहीं हुए वो फील्ड में। तो ये बहुत बड़ा अपोच मीन्स एक चैलेंज है कि ये बंदों को कैसा एक एसेट की तरह यूज़ किया जाए ना कि ये लाइबिलिटी बने इंडिया के लिए।
तो बिल्कुल ठीक बात है जो इंडिया की पॉपुलेशन है आज वो इंडिया की स्ट्रेंथ बन चुकी है उसमें कोई डाउट नहीं है और सारा सारा वर्ल्ड इस चीज़ को अब एक्नॉलेज करता है। और स्किलफुल बनाने के लिए एक बहुत बड़ा एफर्ट लगेगा पीएम ऑफिस से या इस इस देश से। और I think उसकी शुरुआत ज़रूर हो चुकी है और आगे आगे आप देखेंगे कि इसके इसमें बहुत काम होगा। बहुत।
ए, एक बात मैं इसमें जोड़ना चाहूँगा कि निश्चित तौर पर प्रधानमंत्री कार्यालय से इसकी शुरुआत हो चुकी है, सरकार से इसकी शुरुआत हो चुकी है, लेकिन इसको आगे बढ़ाएँगे हमारे युवा। जिस तरह से आपने कहा ना कि हमारी युवा शक्ति है, मैं युवा हूँ और युवा देश की पहचान हूँ, तो ये हमारे युवा हैं जो इसको आगे बढ़ाएँगे। कितना जोश और जज्बा इनके अंदर है इसे आगे बढ़ाने के लिए, इनसे जानने की कोशिश करते हैं। आपको क्या लगता है? आप जी।
जैसे आज की युवा पीढ़ी है, आप देखते हैं देखेंगे कि पिछले कुछ सालों से कई सारे इनोवेशंस हमारे देश में आ रहे हैं।
जी
तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं जो इनोवेशंस को भारत में जगह नहीं मिल रही थी और वो बाहरी देशों का रास्ता तलाश रहे थे, उन्हें एक मौका मिलेगा अपने खुद के देश में आकर वो इनोवेशन आगे दिखाने का। साथ ही कहीं ना कहीं हमारे युवाओं को हमारी जो स्ट्रेंथ है देश की उससे जोड़ने का सीधा सीधा मुझे मुझे लगता है ये एक अभियान है। स्टार्टअप इंडिया और जो स्किल इंडिया जैसे प्रोग्राम आ रहे हैं, वहाँ पे कहीं ना कहीं हमारे युवा जो है स्कूल लेवल से, स्कूली स्तर से ही अपने अंदर जो इनोवेशन है, अपने अंदर जो स्ट्रेंथ है, उसे बाहर लेके आने की कोशिश करेंगे, जो अपने आप में बहुत बड़ी पहल है मुझे लगता है।
बहुत बढ़िया। और आपने एक तरह से कहीं ना कहीं हिंट दिया जो इंडिजीनियस डेवलपमेंट की बात हमेशा होती रही है, यानी कि भारत में स्वदेश में ही नई तकनीक का निर्माण और उसका उसको कैसे किया जा सकता है, तो इस पर भी बातचीत करेंगे। हमारे युवा हैं कि अभी तक हम ये देखते रहे हैं कि हम विदेशों से तकनीक लेते रहे हैं और उसका देश में इस्तेमाल होता रहा है। अब एक नई पहल है कि इस तकनीक का क्यों ना हम खुद इस्तेमाल करें, क्योंकि हमारे युवाओं में जो प्रतिभा है, जो मेधा है, जो क्षमता है, वो किसी से कम नहीं है। आपको लगता है कि ये कितना सफल और सार्थक हो सकता है?
सर, इस दुनिया में कोई भी चीज़ इतनी महँगी नहीं है, एक ही चीज़ महँगी है, वो है टेक्नोलॉजी। वो आती है आर एन डी से, रिसर्च एंड डेवलपमेंट से आती है, जो कि इंडिया में बहुत ही कम है। यूएसए क्यों आ गए? क्योंकि वो अपने यहाँ लोगों को बुला रहे हैं, ऑफर कर रहे हैं, ब्रेन ड्रेन कर रहे हैं और आर एन डी पे फोकस कर रहे हैं। अब देखिए सर, राफेल खरीदे या कुछ भी खरीदे आप, टेक्नोलॉजी नहीं देते। टेक्नोलॉजी हमें चाहिए ना। और जो हमारे आई आई टीज़, जो लूप होल है हमारे आई आई टीज़, एन आई टीज़, एम्स के बच्चे जाते हैं बाहर, दे आर डूइंग द, वो वहाँ पे रिसर्च कर रहे हैं, वही टेक्नोलॉजी प्रोवाइड कर रहे हैं। आप बार बार देखते हैं कि इंडिजिनस, इंडिया के लोग ये ये कर दिया, इंडिया के लोग कर दिया। भाई साहब आप यही कर लो ना, इंडिया में कर लो। क्योंकि आप बताइए, मेरी फैमिली बहुत खराब है, आपकी बहुत अच्छी है, क्या मैं छोड़ के आपकी फैमिली में आऊँगा? नहीं, यही खड़ा होकर इसको सही करूँगा, ना कि मैं यूएसए में जाऊँगा। सो ये हमारा स्पिरिट होना चाहिए हमारे युवाओं के अंदर।
जी, ये स्पिरिट होनी चाहिए, जो आपने बात कही कि ये स्पिरिट होनी चाहिए और इस स्पिरिट के साथ ही आगे बढ़ने की ज़रूरत है। पृथा जी, आपसे जानने की कोशिश करेंगे, जो इंडिजीनियस डेवलपमेंट की बात हुई या जो स्किल डेवलपमेंट की बात हुई और उसके तहत Make in India को एक जिसको जो अभियान, जो सपना देखा गया है कि वृहद भारत के निर्माण के लिए, उसको कैसे युवा सच करेंगे, कैसे इनको बताया जाए कि ये आपके लिए है और आप जब तक ड्राइविंग सीट पर नहीं आएंगे तब तक ये सफल नहीं होने वाला है।
तो ये बहुत बड़ी बात दो युवाओं ने यहाँ पे कहा है। पहली बात है कि हमारे देश में युवाओं का इनोवेशन का कोई कमी नहीं है। जुगाड़ ये एक ऐसा शब्द है जो कि काफ़ी कुछ समझाता है उसके अंतर्गत। लेकिन अभी तक क्या है कि जुगाड़ को हमने एक लोकल लेवल पे ही छोड़ दिया है। जुगाड़ अपने आप ही छोटी सी चीज़ को आप जुगाड़ को संभल के वहीं तक रह जाती है। लेकिन अब Make in India के अंतर्गत आप जुगाड़ को भी अब आप किस तरह से उसको क्वालिटी के स्तर पे, किस तरह से प्रशिक्षण से और किस तरह से चाहे जहाँ कहीं थोड़ी बहुत पूंजी ज़रूरत है, निवेश ज़रूरत है, आप उसको Make in India कर सकते हो। तो एक ये तो बहुत बड़ी बात है कि ये सिर्फ जुगाड़ नहीं और युवाओं की ज़रूरत है कि ये सपना देखें ज़रूर कि ये हम सिर्फ ये छोटी सी बात ये करके कोई बात नहीं, ये तो हम घर पे कर रहे हैं, ये हम इसको आगे कैसे बढ़ाएँ, लेकिन ये सपना ये पूरा करना पड़ेगा और ये युवाओं के ऊपर ये क्या मैं बोलूँगी बोझ है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है। Make in India उसके सारे जो बोलते हैं जो प्रोसेस है, जो नियम है, उसको एक रूप दे रही है। दूसरी बात है स्किल। आपने कहा कि स्किल कैसे हो सकता है, क्योंकि हमारे देश के काफ़ी सारे जो लोग हैं वो पढ़े लिखे नहीं हैं। यहीं पे स्किल की बहुत ज़रूरी है। ज़रूरी नहीं है कि आपको पढ़ा लिखा होना चाहिए या क्लास टेन पास होना चाहिए। एक जो वेल्डर है, आपको हैरानी होगी, चेन्नई में जो मेट्रो बन रहा है, चेन्नई मेट्रो बनाने के लिए जर्मनी से तकनीकी सारे लोग आए हुए हैं, तीन हजार वेल्डर उसमें काम कर रहे हैं। जो वेल्डर इंडिया से आए हुए हैं काम कर रहे हैं, उनके किसी के पास तकनीकी तौर पे प्रशिक्षण नहीं है, जबकि काम वो जर्मनी वाले वेल्डर से ज़्यादा जानते हैं। उसके लिए आपको क्लास टेन की ज़रूरत नहीं है, क्लास एट की भी ज़रूरत नहीं, लेकिन ज़रूरत है उस काम को अच्छी तरह से सीखने का। तो स्किल इंडिया के अंतर्गत वही कोशिश है कि चाहे आप जितने भी जॉब्स हैं, कुछ जॉब्स की ज़रूरत नहीं है कि आप उसमें फॉर्मल जो कहते हैं एजुकेशन की ज़रूरत है, लेकिन उस काम को आप किस तरह से इंटरनेशनल लेवल पे आप ला सकते हैं। क्या हमारे यहाँ देश का वेल्डर इंटरनेशनल लेवल का बन सकता है? क्या हमारे देश के चाहे वो हॉस्पिटैलिटी हो, मीडिया हो, इलेक्ट्रॉनिक्स हो, एविएशन हो, उस तरह का स्किलिंग जो कि बिल्कुल इंटरनेशनल लेवल पे हो, ताकि Make in India यहाँ का जो हमारा प्रोडक्ट बन रहा है, सर्विस बन रहा है, वो एकदम बाहरी उस लेवल से कम्पीट करे। तो ये युवाओं को ज़रूरत है ये दोनों चीज़ें समझने का कि जुगाड़ भी आगे बढ़ा सकता है, ड्रीम सपने देखिए और उसको साकार करिए, और स्किलिंग सबके लिए ज़रूरी है, चाहे आप वेल्डर हैं, ड्राइवर हैं, हाउस हाउसकीपर हैं, इंजीनियर हैं एविएशन पे, इलेक्ट्रॉनिक्स, इंस्ट्रूमेंटेशन, कोई भी फील्ड पे।
जी बिल्कुल, आपने ठीक कहा कि इसमें जो है सपनों को सच करने की भी ज़रूरत है और इसी तरह से सपनों को सच करने के लिए, लोगों को बताने के लिए, समझाने के लिए और अपना कुछ बताने के लिए भी तेरह से अठारह फरवरी तक मुंबई में एक Make in India week भी हो रहा है और जिसपे हम बहुत सारी इस तरह की चीज़ों को देख सकेंगे और ये भी देख सकेंगे कि किस तरह से भारत में Make in India को सफल बनाया जा सकता है। हमारे युवा निश्चित तौर पर इसमें हिस्सा लेंगे।
गौरव जी, आपसे जानने की कोशिश करेंगे कि जो बात स्किल इंडिया की बात कही गई या जो बात कही गई इंटरप्रेन्योरशिप को भी डेवलप करने की बात कही जा रही लोकल लेवल पे मुद्रा के जरिए, Make in India के तहत ही अगर इसको कहा जाए वृहद अभियान है तो गलत नहीं होगा। इसमें किस तरह से युवाओं को जोड़ सकते हैं और किस तरह से उनकी प्रतिभा को हम और बाहर ला सकते हैं?
बिल्कुल ठीक कहा आपने। पहले मैं आंसर करना चाहूँगा उनको या रिस्पॉन्स करना चाहूँगा।
जी।
बहुत बढ़िया पॉइंट उन्होंने उठाया है कि अगर हमारे को अपने माँ बाप नहीं पसंद तो हम किसी और को तो माँ बाप नहीं बना लेते।
जी।
तो तो मैंने उसका अपने लिए एक स्टेटमेंट रखा हुआ है कि हिंदुस्तान की लाइफ बहुत बढ़िया मसाला लाइफ है और और मसाला किसको नहीं पसंद। यहाँ पे तो आप सुबह उठते हैं और मसाला शुरू हो जाता है, या पानी नहीं होता, या कोई गलत घंटी बजा जाता है, या न्यूज़पेपर आया नहीं होता। तो उसको एंजॉय करना स्टार्ट कर दीजिए। तो मैंने और भी कुछ विदेशी एक्सपीरियंस लिए हैं, कितना सिस्टमेटिक है वहाँ पे, कुछ मसाला है ही नहीं, तो कितना बड़ा पॉजिटिव है। सो सो बहुत लोग इसको बोलते हैं कि बहुत बड़ा नेगेटिव है, पर मुझे तो लगता है बहुत बड़ा पॉजिटिव है। वहाँ पर डिप्रेशन है, यहाँ पे तो डिप्रेशन भी नहीं है। तो बहुत सारे बहुत सारी ड्रीम्स अनआंसर्ड रह जाती हैं, ख्वाब ख्वाब ही रह जाते हैं, बस ज़िंदगी निकल जाती है। तो हम हमारी अपनी भी एक कोशिश है थ्रू our social initiative जो हम चलाते हैं कि एंटरप्रेन्योरशिप को बढ़ावा दिया जाए।
जी।
आपके एक एक बच्चे को जैसे एक डायरेक्शन दी जाती है, उस तरीके से एक डायरेक्शन दी जाए। कैपेबिलिटी बहुतों में होती है, बट ये है कि कई बार या डायरेक्शन नहीं मिलती, कई बार एक अपॉर्चुनिटी को एक्सप्लोर करने की हिम्मत नहीं की जाती। मेरे हिसाब से यूथ को ज़रूर वो हिम्मत करनी चाहिए। मेरी भी एक अच्छी जॉब थी दस साल पहले, घर वाले नहीं मान भी रहे थे, नहीं भी मान रहे थे, इवेंचुअली छोड़ी और बहुत कॉन्फिडेंस से कह सकता हूँ कि बहुत अच्छा काम किया।
जी।
और वो डिसीजन लेने को मुझे तकरीबन तकरीबन आठ नौ साल लगे, पर मुझे लगता है शायद पहले ले लेना चाहिए था।
आइए अपने युवाओं से जी।
तो तो मैं एक चीज़ और बोलूँगा, तो अगर किसी के अंदर खुद से कुछ भी करने की इच्छा है, उसको अटेम्प्ट ज़रूर करिएगा। अगर जॉब अच्छी लग भी जाती है तो एक बार छोड़िएगा ज़रूर, क्योंकि जॉब फिर से लग जाएगी।
आइए एक बार बहुत बहुत बढ़िया बात कही आपने और आइए अपने युवाओं से जानने की कोशिश करते हैं कि कितना वो साहस जुटा सके हैं इस बात से और कितना Make in India या उससे जुड़े हुए जो भी कार्यक्रम है उससे आगे आकर वो उसमें कुछ ना कुछ अपना योगदान देने की कोशिश करेंगे। आपसे जानना चाहेंगे, आप कुछ बता रहे हैं?
सिंगापुर में सेवन डेज में एक क्लियर हो जाता है विंडो और इंडिया में यहाँ एटीन मंथ्स लगते। तो इसको इंडिया किस तरह इशू करना चाहिए, ये एड्रेस को किस तरह सोल्यूशन देना चाहिए?
गौरव जी, आपसे सवाल है।
अगर एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी किसी पोजीशन पे स्लो है तो उन्होंने इंटरनेट का ज़रिया बना के आपकी कंपनी जल्दी रजिस्टर हो जाए, उसके एक सोल्यूशन निकाल दिया। कोई बात नहीं, एडमिनिस्ट्रेशन तूने नहीं करना, तू ना कर, तू स्लो कर, जैसे करना है तुम करो, पर मैं एक अपना सोल्यूशन देता जा रहा हूं, मैं किसी की लाइफ को डिस्टर्ब नहीं कर रहा। तो मेरे हिसाब से ये एक बहुत ही इनोवेटिव सोच है और मैं 100% श्योर हूं उसके पीछे बहुत सारा सपोर्ट सिस्टम चल रहा होगा जो ये आइडियाज डेवलप करता होगा पीएम ऑफिस के लिए, जो जो एक बहुत बढ़िया चीज हो रही है कंट्री में।
जी
अगर आप उसको माइक्रोस्कोप की नज़र से देखेंगे तो आपको ये छोटे-छोटे उसके अंदर फिगमेंट नज़र आएंगे कि ये चीज़ इस तरीके से क्यों की कर दी गई, उस डिपार्टमेंट को बंद क्यों नहीं कर दिया गया। कोई बात नहीं भाई, उसकी जॉब चल रही है, उसकी जॉब चलने दो, उसकी, उसका घर चल रहा है चलने दो, लेकिन मुझे देश को तरक्की करने के लिए क्या करना है वो भी मैं करता रहूं।
अभी जो इंडिया की ज़्यादा पॉपुलेशन है ज़्यादातर गांव में रहती है, लेकिन ये जो स्किल इंडिया में Make in India इन सब चीज़ों के बारे में लोगों को बस नाम पता है कि ये लोगो है, उसके बारे में उसके पीछे क्या है ये नहीं पता है। कुछ बार कई बार तो ये होता है कि सपने देखते हैं, उसको इनिशिएट कैसे करना है हमको पता नहीं होता। तो बेसिकली उसमें अगर हम शुरू किए और उसके बाद कुछ गलतियां होती हैं और फ्लॉप हो जाता है या कुछ भी, तो उसके लिए कुछ मेजर्स होने चाहिए गवर्नमेंट की तरफ से कि वो मोटिवेट हो सके कि हाँ वहाँ से फिर से उठ के उसके लिए आगे जा सके।
जी, यानी दो बातें आप कह रहे हैं कि एक तो इसके प्रसार की जरूरत है, प्रचार प्रसार की जरूरत है, अगर कोई इसमें विफल होता है तो वो कैसे उससे उबर सके, ये आपका मतलब है। जी
सर, मल्टीनेशनल कंपनीज बहुत मार्केट में स्ट्रांग बन चुकी है, तो उससे वो रिसोर्सेज यूज़ करती है थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ का। तो अपने इंडिया जैसे कंट्रीज़ के रिसोर्सेज अपने लोगों को मिलने के लिए Make in India जैसे प्रोग्राम होने चाहिए जिसका हमें खुद को फ़ायदा हो, अपने रिसोर्सेज का, अपने वाटर जो भी हम रिसोर्सेज उनको देते हैं हमें खुद।
जी जी बिल्कुल
सर बेसिकली हमें पहली बात तो ये देखना होगा डेवलपमेंट का हमारा तरीका क्या है। क्या आप में मेरे में अंदर कमी अलग अलग होती है, वेस्टर्न की कमी अलग है, इस अपने अपने देश की कमी अलग है। सर हमारे गांव जो छः लाख हैं वो सेल्फ सफिशियंट है, उनके यहाँ पंचायत है, जुडिशरी अपना है। सर हर चीज़ अपने अपने अपना सब कुछ बो लेते हैं, सब कुछ काट लेते हैं। सर उस पर भी तो ध्यान देना। Make in India यही तो है कि यहाँ से पैसा निकालो, एमएनसी से निकालो और गांव में लगाओ, वेलफेयर बढ़ाओ, जीडीपी बढ़ाओ, जिससे कंट्री की ग्रोथ बढ़ेगी। ग्रोथ तो है, इंक्लूसिव एक्सक्लूसिव ग्रोथ है, इंक्लूसिव नहीं है, डेवलपमेंट लेड ग्रोथ नहीं है हमारे यहाँ। तो सर ये तो देखना पड़ेगा कि छः लाख गांव को क्या आप शहर बनाना चाहते हैं कि गांव को गांव ही रहना चाहती है।
तो ये सवाल हम पृथा जी से जानने की कोशिश करते हैं कि इंक्लूसिव ग्रोथ की बात कर रहे हैं, कह रहे हैं Make in India को सफल बनाने के लिए गांवों का विकास बेहद जरूरी है।
बहुत ही बहुत ही मतलब ज़रूरी है, क्योंकि आबादी हमारी सात प्रतिशत तो गांव में है और बिल्कुल सही बात है कि गांव में सब कुछ है वहीं पे, लेकिन उसको अगर हमें और आगे अग्रसर करना है, उसको और उत्तीर्ण करना है, तो हमें क्या-क्या ज़रूरत है। डिजिटल इंडिया एक और प्लेटफॉर्म है जो कि Make in India के साथ साथ ही जुड़ा हुआ है, स्टार्टअप, स्किल और डिजिटल। तो किस तरह से हमारे गांव में आप कम निवेश से, कम पूंजी से आप चाहे वो एग्रीकल्चर है, चाहे हेल्थ है, चाहे एजुकेशन है, उसको जोड़ सकते हैं। और ये आदर्श ग्राम योजना के तहत या सिर्फ कनेक्शन के तहत ये हमारे प्रधानमंत्री की जो मतलब विचार हैं, सोच हैं कि हम किस तरह से गाँव को भी आ, मतलब आगे बढ़ा सकते हैं, उसको इंक्लूड कर सकते हैं। और रही बात की प्रसार का, तो प्रसार बहुत हो रहा है, लेकिन और भी करने की ज़रूरत है। तो जैसे कि किस तरह से गाँव के भी युवा, उनको प्रशिक्षण के बारे में या स्किल के बारे में पता होना चाहिए। अगर आप आज की तारीख में जाएँ, मतलब हमारी संस्था शायद दो हज़ार या ढाई हज़ार जगह पे हम लोग प्रशिक्षण देते हैं, स्किल करवाते हैं।
जी।
प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के अंतर्गत ये गांव-गांव में इस वक्त प्रचार है। और इस तरह की ये पहली बार आपने शायद टेलीविज़न पे भी इसकी एडवर्टीजमेंट देखे होंगे, ये कलर्स चैनल पे, जी चैनल पे, दूरदर्शन के चैनल पे भी इसकी एडवर्टीजमेंट हो रही हैं, रेडियो पे हो रही हैं, बाकी जगह पे हो रही हैं। तो गाँव भी साथ बढ़ रहा है। और ये मतलब इच्छा यही है कि गाँव से भागे नहीं, जैसे आप कह रहे हैं शहर से नहीं भाग के, देश से नहीं भाग के कहीं और ना चले जाएँ, तो गाँव से भी भागने की ज़रूरत नहीं है। गाँव को किस तरह से आप सेल्फ सफिशिएंट बना सकते हैं, वहाँ के किस तरह से चाहे फल फूल, नदी, पानी, जंगल, सबको मिला के आप उसको आगे बढ़ा सकते हैं।
जी। जी, वही जो मुद्रा की बात है और एंटरप्रेन्योरशिप लोकल लेवल पे शुरू करने की बात है, उसकी भी बात आपने कही। और निश्चित तौर पर इसमें एक चीज़ और निकल कर आती है कि हम कई बार जब अपनी राइट्स की बात करते हैं लेकिन अपने ड्यूटीज़ की बात नहीं करते हैं, तो कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो जो कॉमर्शियल चेंबर्स हैं या जो लघु उद्योगपति हैं उनकी भी सकारात्मक भूमिका होनी चाहिए। गौरव जी।
मैं पहले आंसर करना चाहूँगा फेलियर्स के ऊपर एंटरप्रेन्योरशिप में। बिल्कुल ना घबराएँ, घबराने की क्या ज़रूरत है, जॉब तो हमेशा है ही, तो कोई बात नहीं, पहली बार फेल हो जाऊँगा मैं भी शायद पत, मैं तो रोज़ आइडियाज़ जनरेट करता हूँ ऑफिस में कि ये काम को बेहतर कैसे कर दिया जाए। मेरे ख्याल से दस में से पाँच बार तो फेल होता ही होऊँगा, कोई बात नहीं। चार अच्छे आइडियाज़ होते हैं, एक धमाकेदार होता है, वो धमाकेदार के लिए काम करते हैं, तो करो।
जी।
मेरे ख्याल से बहुत सारे एंटरप्रेन्योर्स ऐसे हैं जो मेरे ख्याल से मोस्ट सारे ही शायद ऐसे हैं जो शायद पहली बार में तो कोई भी सक्सेसफुल नहीं हुआ। पहली बार तो वो सर्टनली गिरा, दूसरी बार भी शायद गिरा, पता नहीं पांचवी बार उठा, कहीं दसवीं बार उठे। तो करते रहो, अगर अगर लगता है कि मेरे लिए यही बेस्ट है तो उसको ज़रूर करो। ये मेरे मैं आपको एक छोटी सी एडवाइस या सजेशन ज़रूर दूँगा।
जी। आ, तो आ, निश्चित तौर पर जो गौरव जी ने कहा है कि failure is a stepping stone to success, इस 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 मोड और मिशन के साथ साथ काम करें, यानी कि गिरने पर घबराए नहीं। और आ, हमारा जो इससे जुड़ा हुआ जो सवाल था कि जो लोकल लेवल पर जैसे उन्होंने गांवों को सेल्फ सफिशिएंट बनाने की बात कही, आ, कहीं ना कहीं जो जो निचले लेवल पर, लोकल लेवल पर जो लघु या जो जो सूक्ष्म उद्योग है, जो उससे जुड़े हुए जो उद्योग से जुड़े हुए लोग हैं, उनको भी एक सकारात्मक भूमिका निभानी चाहिए, दूसरे साथियों को भी प्रेरित करना चाहिए। इससे कितने आपको लगता है कि ये कितना एक बूस्टअप करेगा Make in India के लिए?
बिल्कुल, कोई उसमें कोई डाउट ही नहीं है। आ, हमारी मेजर पॉपुलेशन तो गाँव में ही है, एज अभी जैसे कहा भी गया, तो उसको एक सर्टनली एक एक ऑब्जेक्टिव के साथ, जो कि अगेन मेरे ख्याल से उसके ऊपर भी काम चल रहा है, ऑब्जेक्टिव के साथ उसको अगर एक रूप या एक उसमें एक पोटेंशियल देख के उसके ऊपर वर्किंग की जाएगी तो बिल्कुल, और उसमें कुछ कुछ वर्किंग चल भी रही है।
जी।
तो मुझे तो लगता है कि हर तीसरे महीने एक इनिशिएटिव ऑन होता है, एक गांव का इनिशिएटिव एक्सपेक्टेड है मेरे ख्याल से जल्दी।
जी। ए, एक आ, अपने युवाओं से जानने की कोशिश करेंगे कि ये जो Make in India का अभियान है, ये एक तरह से कहीं ना कहीं आ, जिस तरह से आपने इंक्लूसिव ग्रोथ की बात कही थी, तो ये कहीं ना कहीं सभी को साथ में लेकर चलने की बात है। तो ये ये जानने की कोशिश करेंगे कि किस तरह से इसको और अवसर, मतलब इसको किस तरह से और सकारात्मक बनाया जा सकता है, इसको किस तरह से और बेहतर बनाया जा सकता है। आप इसे कोई बताएगा, आप बताएंगे कैसे इसको और बेहतर बनाया जा सकता है?
बेहतर बनाने के लिए तो सबका साथ होना बहुत ज़रूरी है। साथ जैसे होगा, अगर हम लोग अर्बन और रूरल दोनों साथ लेकर के चलेंगे, एमएनसीज या गवर्नमेंट पॉलिसीज उसके अकॉर्डिंग बनाएगी, तो साथ होगा तो साथ ही होता है, जो एक साथ साथ मिल करके जब कोई काम करे तो ही बेहतर हो पाएगा।
यानी कि सबको साथ लेकर चलने की बात है, अगर सबको साथ लेकर चलेंगे तो बेहतर हो सकती है। आप बताना चाहिए।
सर, मैं इस पॉइंट को रूरल इकोनॉमी के तरफ ले, लेकर जाना चाहूँगा।
जी।
ये रूरल इकोनॉमी में जो निचला स्तर है, मतलब वन हेक्टर पर फैमिली, तो वो लोग लाइव स्टॉक फार्मिंग में मतलब लैक करते हैं।
जी।
उनके पास मतलब तकरीबन 7.5 crore females in livestock farming and 1.5 crore mains.
जी।
तो अगर उनको अगर हम मतलब लाइव स्टॉक फार्मिंग मतलब टेक्नोलॉजिकली उसको एडवांस करें, या फिर उनको मतलब दूध का उत्पादन बढ़ा दिया जाए, उसका एक्सपोर्ट किया जाए, या दूध के जो मतलब लाइव स्टॉक फार्मिंग इंडिया का सबसे ज़्यादा है वर्ल्ड में, जो लाइव स्टॉक फार्मिंग इंडिया के लिए वो अरब के लिए ऑयल है, तो हमको इसके ऊपर काम करने की ज़रूरत है।
जी। जी। बहुत सारे हमारे युवा हैं जो अपनी बात रखना चाह रहे हैं, लेकिन आ, हम इस कार्यक्रम को यहाँ पर इस नोट के साथ ख़त्म करने करना चाहेंगे कि हमारे युवा हैं जो वो एक सार्थक सकारात्मक ऊर्जा के साथ इसमें लगे हुए हैं और निश्चित तौर पर जिस सोच और जिस जिस तरह से उनकी मेधा और प्रतिभा है, जिसका लोहा पूरा विश्व मानता है, अगर वो इसमें अपनी सोच के साथ, अपने नए आइडियाज़ के साथ और इस सोच के साथ जुड़ जाएँ कि अगर असफल होंगे तो क्या हुआ, एक बार असफल होंगे, आगे सफलता निश्चित तौर पर मिलेगी। इस सोच के साथ जुड़ेंगे तो निश्चित तौर पर Make in India का ये जो मिशन है ये निश्चित तौर पर कामयाब होगा। और इसमें एक बात और जोड़ देना मुनासिब होगा कि इसमें जो हमारी आधी आबादी है, जो हमारी नारी शक्ति है, उसकी भी प्रमुख भूमिका होगी। तो इस नोट के साथ हम आप सभी को धन्यवाद करना चाहेंगे, अपने दोनों गेस्ट गौरव जी का, पृथा जी का, आपका भी शुक्रिया करना चाहेंगे और आप सभी जो युवा साथी हैं हम आप सबका भी धन्यवाद करना चाहेंगे कि आप लोग आए और अपने अपने इतने महत्वपूर्ण विचार हमारे साथ यहाँ पर शेयर किए। तो इस कार्यक्रम में आज बस इतना ही। हमारी पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।